दोस्तों नमस्कार, K K Power of investment में आपका स्वागत है। दोस्तों, अमीर कौन नहीं बनना चाहता? देखिए, बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि बिजनेस करके ही अमीर बना जा सकता है, एक सैलरी या रेगुलर इनकम से अमीर नहीं बना जा सकता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अपने अगल-बगल देखें, देखेंगे तो पाएंगे कि बहुत ऐसे लोग होंगे जो नौकरी करके या मेहनत मजदूरी करके karodpati बने हैं। इसका कारण क्या है? इसका कारण ये है कि उन्होंने सेविंग करने का एक नियम बनाया और उस नियम पे वो लंबे समय करीब 15 से 20 या 25 साल तक वो उस नियम के हिसाब से उन्होंने सेविंग की और उनका जितना टारगेट था उनको वो मिला। मित्रों, देखा गया है 30 से 35 की उम्र में अधिकतर आदमी पैसे बचाने की शुरुआत करता है, जिसके कारण वो कुछ भी नहीं बचा पाते हैं। सिर्फ पैसे बचाने से कोई अमीर नहीं बन सकता, बल्कि पैसे बचाने के बाद बचे हुए पैसे को Invest भी करना पड़ता है और Invest करने पर आपका बचाया हुआ पैसा भी पैसे कमाने लगता है। फिर आपकी इनकम पहले के मुकाबले लगभग डबल या उससे भी अधिक हो जाती है, या फिर आप जॉब छोड़ भी सकते हैं। जब आपकी रिटर्निंग ज़्यादा आने लग जाए। दोस्तों, जब आप 20-22 की उम्र से यदि नियमित थोड़ा-थोड़ा पैसे बचाना और Invest करना शुरू कर देते हैं तो पैसा डबल पे डबल कंपाउंड होना शुरू हो जाता है और कंपाउंडिंग आपको अमीर बना देता है। क्योंकि कहा गया है कि पहला 1 लाख बनाना जितना कठिन है उतना ही आसान है दूसरा लाख बनाना। इसीलिए दोस्तों, आप चाहें तो 15, 20 या 25 हज़ार रुपये महीने कमाकर भी आप karodpati बन सकते हैं। इसलिए आपको एक पैसे बचाने का नियम बनाकर आपको उस पर चलना चाहिए। जितना जल्दी हो सके शुरुआत कर देनी चाहिए यदि आप karodpati बनना चाहते हैं या अमीर बनना चाहते हैं तो। दोस्तों, आइए चलते हैं और आपको बताता हूं कि पैसे बचाने का वो नियम जो हमें अमीर बनने में हमारी मदद करता है। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए यदि आपको अमीर बनना है तो, क्योंकि इस नियम के अनुसार इस दुनिया में बहुत ऐसे लोग हैं जो अपने जीवन को बेहतरीन खुशहाल बनाया है और बना रहे हैं। तो आप भी अपने लाइफ को चेंज कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। तो दोस्तों, यदि आपका पैसा नहीं बच रहा है या आपकी इनकम कम है और आप भविष्य में एक अच्छी ज़िंदगी जीना चाहते हैं तो आप इस नियम को अपने जीवन में हमेशा के लिए अपनाएं। वो नियम है 50-30-20 रूल्स ऑफ मनी। आपकी जितनी भी मंथली इनकम है उसका 50% यानी कि आधा आप बहुत जो ज़रूरी खर्चे हैं उस पर खर्चा कर सकते हैं, जैसे रेंट या ईएमआई। आप यदि रेंट पर रहते हैं या घर ईएमआई पे अपने आपने लिया है, उसके बाद रोटी, कपड़ा, phone bill, gas, water bill, बिजली बिल, इंटरनेट बिल। तो दोस्तों आप अपने ज़रूरी के हिसाब से भी डिसाइड कर सकते हैं कि आपकी बेसिक नीड क्या है। लेकिन आपको ये भी देखना है कि अपने सैलरी का आधा ही खर्चा करना है। मान के चलो आजकल आदमी की मिनिमम सैलरी पंद्रह से बीस हज़ार तो होती ही है, तो मानकर चलते हैं कि बीस हज़ार मंथली इनकम है तो दस हज़ार रुपये ही खर्च करने हैं बेसिक नीड्स पर। अब हम बात करते हैं चाहत की। जी हाँ, जैसे आपकी चाहत होती है कि मैं एक बाइक या कार ले लूँ या मोबाइल या ब्रांडेड कपड़े, घूमने जाना है या म्यूजिक सिस्टम, टीवी लेना चाहते हैं, तो कोई बुराई नहीं है लेने में, लेकिन अपनी इनकम के हिसाब से ही लें ताकि कुछ पैसा आप सेव भी कर सकें। तो आप अपनी मंथली इनकम में से हर महीने आप तीस परसेंट यानी कि बीस हज़ार आपकी मंथली इनकम है तो आप छः हज़ार रुपये महीने अपनी चाहत के ऊपर खर्चा कर सकते हैं, जो साल का बहत्तर हज़ार रुपये होता है, जो कि इतने इनकम वालों के लिए कम नहीं है। अब आप अपने हिसाब से डिसाइड कीजिए कि आपको एक साल में बहत्तर हज़ार रुपये में क्या-क्या खरीदना है। उसके बाद मंथली इनकम का बीस परसेंट ज़रूर बचत होना चाहिए, जो खर्चा नहीं करना है कम से कम दस से पंद्रह सालों तक, यदि आप अमीर और खुशहाल जीवन जीना चाहते हैं तो। सैलरी का बीस परसेंट सेविंग और इन्वेस्टमेंट में डालना बहुत ज़रूरी है। वो इसलिए क्योंकि आजकल प्राइवेट हो या सरकारी जॉब, दोनों में ही रिटायरमेंट फंड नहीं मिलता है। इसलिए जब आप काम करने योग्य नहीं रह जाएंगे उस वक्त के लिए भी पैसे बचाना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मेरा मानना है कि आप अपने बच्चे पर डिपेंड नहीं रह सकते और ना रहना चाहिए, क्योंकि समय का कुछ कहा नहीं जा सकता। इसलिए अपने उस वक्त के लिए और बच्चों के हायर एजुकेशन, उनकी शादी, मेडिकल के खर्चे, मेडिकल के लिए आप हेल्थ इंश्योरेंस या टर्म इंश्योरेंस करवा सकते हैं। मेरे हिसाब से जब से आप जॉब स्टार्ट करते हैं या आप कमाना शुरू करते हैं तभी से आपको इस रूल को फॉलो करना चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो बात हो रही है सेविंग की, तो सेविंग में आता है F, F D, P F, stocks, mutual fund, real estate, बहुत सारे ऑप्शन हैं, लेकिन आपको एक अनुशासन बनाना बहुत ज़रूरी है। अब मैं एक उदाहरण लेता हूँ बीस हज़ार में से चार हज़ार रुपये सेविंग और इन्वेस्टमेंट में ज़रूर डालना चाहिए। और साथ ही जैसे जैसे साल दर साल आपकी इनकम बढ़ती है, उसी प्रकार यहाँ भी आप अपने इस रूल को अपडेट करते रहना चाहिए। यानी सिर्फ अपने खर्चे नहीं बढ़ाना बल्कि अपने सेविंग को भी इंक्रीज करते रहना चाहिए। यानी कि अमीर बनने के लिए सेविंग पे एक्स्ट्रा फोकस करना है, तभी आप अपने लाइफ में अमीर बन पाएंगे। आप सेविंग से रिलेटेड और भी वीडियो देख सकते हैं, लिंक ऊपर आई बटन एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मेरा भी मोटिवेशन बना रहे। और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि इस चैनल से जुड़े सभी अपडेट आपको मिलता रहे। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good bye.